बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम एंड अस्सलाम वालेकुम। हम पढ़ रहे हैं Python backend web development programming with Django और आज के इस लेक्चर में हम पढ़ने जा रहे हैं dynamic URL routing in Django. Dynamic URLs कैसे बनाए जाते हैं, बेसिकली Dynamic URLs होता क्या है, हम तो सबसे पहले ये देख लेते हैं। अब Dynamic URLs इस तरह से होता है कि सपोज के <clears throat> ये मेरे पास कोई एक पर्टिकुलर फीचर्स हैं, ठीक है, और जिसकी एक यहाँ पे एक शॉर्ट डिस्क्रिप्शन सिर्फ इतनी लिखी हुई है कि our service is very fast, ठीक है। बट यहाँ पे अगर रीड मोर का बटन हो और मैं जब क्लिक करूँ तो यही पर्टिकुलर सर्विस मेरी अलग से ओपन हो जाए जिसमें डिटेल्ड हमारी सर्विस के बारे में लिखा हुआ हो। या फिर सपोज कि मेरे पास मल्टीपल पोस्ट यहाँ फेच हो रही हैं, ठीक है, मैं किसी एक पर्टिकुलर पोस्ट पे क्लिक करूँ तो वो पोस्ट यानी कि कंप्लीट जो है वो आर्टिकल के साथ ओपन हो जाए, ठीक है। कुछ इस तरह सपोज कि मेरे पास इस तरह से एक पेज बना हुआ है जिसमें ऑल पोस्ट नजर आ रही हैं, ठीक है, तो मैं किसी पर्टिकुलर पोस्ट पे क्लिक करूं तो वो स्लैश उस पोस्ट की तरफ चला जाए। सपोज के पोस्ट नेम है, पोस्ट नेम क्या है कि सपोज के सर्विस, ठीक है, या फिर कुछ इस तरह पोस्ट विद जो है वो आईडी, ठीक है, पोस्ट नंबर वन या पोस्ट नंबर टू या पोस्ट नंबर थ्री या पोस्ट नंबर फोर या पोस्ट नंबर फाइव, यानी कि जिस पोस्ट को मैं ओपन करना चाहूँ वो पोस्ट मेरी इस तरह से ओपन हो जाए। तो वो यूआरएल में किस तरह से ये Dynamic URLs क्रिएट होती हैं या जनरेट होती हैं इन Python विद Django, तो वो हम आज देखेंगे। अब इस वक्त तो मेरे पास पोस्ट नाम का कोई यानी कि राउट मौजूद नहीं है, तो इस वजह से हमारे पास एरर आ गया, हम वापस हमारे मेन होम पेज पे आ जाते हैं, ठीक है। अब Dynamic URLs के लिए हमें सबसे पहले यहाँ पे क्या करना होगा कि वंस अगेन URLs का काम है तो हम अपने उस पर्टिकुलर ऐप की तरफ आ जाते हैं, साइट ऐप, और इन urls dot py हम यहाँ आ जाएंगे। अब यहाँ पे मुझे एक अगेन एक पाथ क्रिएट करना होगा Dynamic URLs के लिए। अब सपोज कि मैं किस चीज़ के लिए जो है वो पाथ जनरेट कर रहा हूँ, मैं पोस्ट के लिए पाथ जनरेट कर रहा हूँ, ठीक है। अब मुझे पता है कि इस यूआरएल के आगे पोस्ट के बाद स्लैश के बाद आगे पोस्ट नंबर आएगा या पोस्ट नेम आएगा या एनी जो भी चीज़ मैं डिस्प्ले कराना चाहूँ, ठीक है, तो वो चीज़ यहाँ पे डिस्प्ले होगी। तो उसके लिए फिर स्लैश करके आगे मैं राउट को बढ़ाऊंगा। यहाँ पे फिर मुझे Python का स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से Django में कि यहाँ पे बताना होता है कि आप तो यूआरएल में जो सेकंड पैरामीटर के तौर पे जो भी चीज़ डिस्प्ले कराना चाह रहे हैं वो किस टाइप में हो, वो इंटीजर हो, ठीक है, या फिर स्ट्रिंग हो। तो मोस्टली हम स्ट्रिंग जो है वो प्रेफर करते हैं, ठीक है, क्योंकि स्ट्रिंग में क्या होता है कि टेक्स्ट और नंबर दोनों हम फैच करा सकते हैं, ठीक है। And then what then इसको हम कहते हैं यूआरएल वेरिएबल, ठीक है। यूआरएल वेरिएबल आप किसी भी नाम से यहाँ पे बना सकते हो। सपोज कि मैं आईडी नाम से बना रहा हूँ, ठीक है। एक मैं यूआरएल एक वेरिएबल बना दिया। ये वेरिएबल बेसिकली क्या होगा कि जब भी ऊपर हमारे पास यूआरएल में सपोज हमारे पास यूआरएल इस तरह से क्रिएट हो रहा है slash one slash two slash three slash four जो भी पर्टिकुलर पोस्ट है, तो ये one two three four five ये क्या होगा, ये टेम्पररी तौर पे यूआरएल वेरिएबल में वो चीज़ यहाँ पे रखी जाएगी। तो इस तरह से मैंने ये यूजर डिफाइन होता है, किसी भी नाम से हम बना सकते हैं। तो after this view views dot post, मैं पोस्ट नाम से फंक्शन बनाऊंगा इनसाइड व्यूज। तो मैं आ जाता हूँ व्यूज नाम के हमारे इस फंक्शन की तरफ, ठीक है। तो मैं यहाँ नीचे आ जाता हूँ, ठीक है। मैं एक फंक्शन बना रहा हूँ with the name of post, ठीक है। यहाँ पे हमारे पास पोस्ट ही है, ठीक है, या फिर पोस्ट भी ऐसा भी कर सकते हैं। तो मैं इसको फिलहाल सिंगल पोस्ट ही रखता हूँ। तो हम यहाँ आ गए, मैंने एक पोस्ट नाम से एक फंक्शन बनाया और इस फंक्शन में जो है सबसे पहले तो मैंने रिक्वेस्ट पास की एंड कॉमा करके वो पर्टिकुलर वेरिएबल मैंने जो यूआरएल वेरिएबल के नाम से मैंने जनरेट किया है, ठीक है, मैंने खुद से बनाया है, तो वो भी यहाँ पे आएगा, ठीक है। एंड आफ्टर दिस मैं simply return render and what request comma post dot HTML। अब मुझे एक पेज बनाना होगा with the name of post dot HTML। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, मैं हमारे पास जो टेम्पलेट नाम का फोल्डर है मैंने इस पर क्लिक किया एंड न्यू फाइल पे क्लिक किया and this post dot H T M L नाम से मैं एक फाइल क्रिएट कर रहा हूँ। तो ये मेरे पास एक post dot H T M L नाम से एक फाइल क्रिएट हो चुकी है, ठीक है। मगर मैं फिलहाल इसके अंदर कुछ नहीं कर रहा। अब यूआरएल में से जो पर्टिकुलर वैल्यू आ रही है हमारे पास, ठीक है, कि हम कैसे यहाँ पे कंसिडर करें कि हम कौन सी पोस्ट ओपन कर रहे हैं, slash what slash one slash two slash three, post number one, post number two, post number three, तो कौन सा, तो वो जो यूआरएल में से ये चीज़ ये रिसीव हो रही है ना, दिस वन, ठीक है, ये हम यहाँ सेंड करवाएंगे यहाँ पे हमारे यानी कि इस पर्टिकुलर post dot H T M L नाम के पेज की तरफ, ठीक है। तो उसके लिए मैं यहाँ पे सबसे पहले तो ये क्या है, ये हमारा यानी कि एक की है जिस नाम से मैं वहाँ पे चीज़ जो है वो प्रिंट करवाऊंगा और जो रिसीव हो रही है वो चीज़ मैं इस तरह से इसको वैल्यू के तौर पे वहाँ सेंड कर रहा हूँ, ठीक है। नाम सेम होने से कोई इश्यू नहीं है, मैं नाम सेम दे रहा हूँ यहाँ। तो ये मैंने चीज़ यहाँ सेंड कर दी एंड आफ्टर दिस मैं सिंपली अपने यहाँ आ जाता हूँ कि मैं एच वन बना रहा हूँ और एच वन के अंदर मैं सपोज लिखूँ the value In the URL is what, वहाँ से मैंने किस नाम से जो है वो की भेजी है, वहाँ से मैंने की आईडी नाम से ही सेंड करवाई है दिस वन, ठीक है। तो मैं यहाँ पे आईडी जो है वो मैंने दे दी। आफ्टर दिस अब मुझे क्या करना है कि मैं आपको फ़िलहाल कस्टम यहाँ पे करके दिखाता हूँ, ठीक है। कि मैंने स्लैश पोस्ट लिखा क्योंकि पोस्ट नाम का एक यूआरएल हम बना चुके हैं, मगर इसके अंदर आगे भी कोई वैल्यू है, ठीक है। तो इस मैं जस्ट पोस्ट करूंगा ना तो देखिए मेरे पास एरर आ रहा है। एरर क्यों आ रहा है कि आ, क्योंकि देखें राउट हमारा कुछ इस तरह से है, ठीक है। तो इसको आगे एक आईडी चाहिए, आगे इसको एक वैल्यू चाहिए कोई ना कोई। एंड सेकंड चीज़ ये कि हमेशा जो भी यूआरएल में से जो वैल्यू आती है वो बाय डिफॉल्ट गेट होता है, वो पोस्ट नहीं होता, क्योंकि यूआरएल में वो चीज़ नजर आ रही। स्लैश कर स्लैश करके मैं वन कर रहा हूँ, वन जैसे एंटर करूंगा तो देखिए मेरे पास value of URL is one, ठीक है। इसी तरह से आ, मैंने टू कर दिया, वैल्यू ऑफ यूआरएल ऑटोमेटिकली नीचे टू हो गया। या फिर सपोज अगर यूआरएल में से वैल्यू अली आ रही है, ठीक है, तो ऑटोमेटिकली क्या हो गया, the value of URL Ali. तो स्ट्रिंग यहाँ पे रखने का मेन मकसद यही था कि अब स्ट्रिंग जो है वो यानी कि नंबर एंड स्ट्रिंग दोनों सपोर्ट करेगा। तो अगर यूआरएल में से ऊपर कोई टेक्स्ट आ रहा है तो वो भी रिसीव हो जाएगा इजीली हमारे पास, और अगर कोई नंबर आ रहा है तो वो भी हमारे पास इजीली फैच हो सकता है, ठीक है। सबसे पहले तो ये, और उसके बाद क्या है, अब मैं एक काम करता हूँ, मैं काम क्या करता हूँ कि मैं थोड़ा सा यहाँ पे ये जो हमारे पास एक फंक्शन बना होता है ना काउंटर नाम का, ठीक है, ये हमारे पास फजूल बना हुआ है क्योंकि हमने बहुत पहले इस पे काम किया था। तो वंस अगेन मैं इसी को यूज़ करा लेता हूँ। मैं सबसे पहले तो ये इसमें से रिमूव कर देता हूँ, ठीक है, और इसके अंदर मैं अज्यूम करें थोड़ी देर के लिए कि मेरे पास डेटाबेस में से ऑल पोस्ट आ रही हैं, ठीक है। जैसे कि हम जो फंक्शन है लाइक दिस के ऑल फीचर्स या ऑल पोस्ट ऑब्जेक्ट्स डॉट ऑल के नाम से हमने एक यानी कि यहाँ पे बना दिया है, तो पोस्ट कुछ इस तरह, ठीक है, फाइव कॉमा अली अहमद, ठीक है, कि मेरे पास यानी कि जो सपोज अज्यूम करें कि ये डेटाबेस में से हमारे पास मल्टीपल पोस्ट आ रही हैं, ठीक है, पाँच छः सात आठ पोस्ट आ रही हैं हमारे पास, ठीक है, डिफरेंट नेम हमारे पास मल्टीपल पोस्ट आ रही हैं। तो अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा कि जो काउंटर डॉट एच की तरफ ये जो वैल्यू है मैं सेंड करा दूंगा ठीक है, ये मैंने पोस्ट वेरिएबल यहाँ पे सेंड करा दिया विद पोस्ट नेम, ठीक है, कुछ इस तरह। अब मैं क्या करूँगा कि ये जो हमारा काउंटर डॉट एच जो पेज था, ठीक है, मैं इसको सपोज के यूज़ करवाता हूँ फिलहाल फॉर ऑल पोस्ट के लिए, ठीक है, ताकि फिर जब मैं किसी पर्टिकुलर पोस्ट पे क्लिक करूँगा तो वो फिर इस पेज पे वो सिंगल पोस्ट होके ओपन हो जाएगी, ताकि हम कंप्लीट पोस्ट को रीड कर सकें। क्योंकि यहाँ पे इस पेज पे मेरे पास जितनी पोस्ट ओपन हो रही हैं वो यानी कि जस्ट पोस्ट के नाम है, ठीक है, जैसे ब्लॉग में होता है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं काउंटर में क्या करूँगा, फॉर लूप चलाऊंगा, ठीक है, with name of post and, और वहाँ से हमारे पास जो वैल्यू आ रही है वो पोस्ट के नाम से आ रही है दिस, ठीक है, विद एस, तो दिस वन मैंने रिसीव की, ठीक है। एंड uh, मैं यहाँ पे सिंपली फॉर लूप के अंदर एच वन लगा देता हूँ और एच वन के अंदर मैं क्या ये एक एंकर बना रहा हूँ और एंकर के मैं यहाँ पे लिख देता हूँ पोस्ट, ठीक है, यानी कि जितनी मेरे पास पोस्ट जो पोस्ट वन है, पोस्ट टू, पोस्ट थ्री जो भी, ठीक है। और यहाँ पे मैं फॉर लूप को एंड करा दूंगा फोर। अब यहाँ पे मैं यूआरएल कैसे सेट करूंगा ये थोड़ा सा देखिएगा कि यूआरएल, ठीक है, क्योंकि हम एक दूसरे व्यू के पेज को यहाँ पे डायरेक्टली ओपन कराना चाह रहे हैं। तो भाई यूआरएल का एक पोस्ट नाम का हमारे पास ये एचटीएमएल पेज है, ठीक है, जहां हम पोस्ट भेज रहे हैं दिस वेरिएबल, ठीक है। और इसमें वैल्यू क्या आ रही है, इसमें वैल्यू आ रही है ये वाली वन टू थ्री फोर अली अहमद बासित। तो ये मैंने कुछ इस तरह से इसको बता दिया कि यूआरएल डिजाइन कर दी। अब मैं यहाँ पे ओपन करूंगा काउंटर, ठीक है, okay, post is not a valid name, so okay, why it is not a valid name, कि यहाँ पे हमारे पास हमने यूआरएल बनाई और इस तरह मैंने इसको पोस्ट को कॉल किया एंड पोस्ट भेज दी। So this one it's perfect.
Okay let me try कि मैं यहाँ पे कुछ ऐसा करूँ कि मैं इस तरह से प्रोसेस में ये चीज़ ना लिखूँ अगर, और मैं डायरेक्टली, क्योंकि हमारे पास यूआरएल में राउट तो बना हुआ है ना पोस्ट का, ठीक है, तो मैं कुछ ऐसा करूँ कि मैं डायरेक्टली यहाँ पे पोस्ट ऐसे लिख दूँ, ठीक है, एंड देन जो फॉर लूप में से मैंने जो पोस्ट ओपन किया है जिसमें वैल्यूज़ हमारे पास ये आ रही हैं, ठीक है, तो ये मैं वेरिएबल यहाँ पे इस तरह से लिखता हूँ पोस्ट, ठीक है। सो अगर मैं यहाँ पे रिफ्रेश करूँ तो देखें कि ओके दिस वन हमारे पास देखें कि कुछ इस तरह से ये चीज़ आ चुकी है कि मैं इस पोस्ट पे क्लिक कर रहा हूँ, ये पोस्ट वन की तरफ जा रहा है, ठीक है, ऑल पोस्ट्स हैं सपोज मेरे पास। देन मैंने इस पे क्लिक किया तो ये पोस्ट नंबर फोर है। देन देखें ऊपर यूआरएल चेंज हो रही है, और अगर मैंने इस पर क्लिक किया तो this one is post Ali post, ठीक है, and this one is for Ahmed and this one is for Basit, ठीक है। तो इस तरह से हमारे पास ये Dynamic URLs बन चुकी हैं, ठीक है। ये आ, बहुत सी जगहों पे ये चीज़ काम आती है। सपोज कि अगर आप शॉपिंग टाइप की वेबसाइट बना रहे हैं, ठीक है, एक तो वहाँ पे मल्टीपल कैटेगरीज होती हैं, कैटेगरीज की अलग से सब कैटेगरीज होती हैं। जैसे कि सपोज अगर मेरे पास एक कैटेगरी है with the name of main, ठीक है, तो अगेन मेन के अंदर जब हम ओपन करते हैं तो मेन की अगेन सब कैटेगरीज आ जाती हैं कि मेन सपोज इस तरह में अगर आपको दिखाऊं, ठीक है, सपोज एक मेन नाम की कैटेगरी है, देन उस पर उनमें मेरे पास अगेन सब कैटेगरीज नज़र आ रही हैं, सपोज के शूज़ हैं, ठीक है, या क्लॉथ्स हैं, ठीक है, या फिर विंटर वेयर है, ठीक है। तो अगेन तो ये चीज़ इस तरह से काम करती है Dynamic URLs के। सपोज ये मेरे पास कैटेगरीज नज़र आ रही हैं मेन, वुमेन, किड्स, मैंने उस पर देन क्लिक किया तो मेरे पास अगेन सब कैटेगरीज आ रही हैं, सपोज के विंटर वेयर है, शूज़ हैं, क्लॉथ्स हैं, तो मैं जब उन पर क्लिक करूंगा तो इस तरह से यूआरएल जो है वो आगे बढ़ती जाएगी मल्टीपल। अब इस वक्त देखें इस यूआरएल के अंदर क्या हो रहा है कि इस यहाँ पे पर्टिकुलर जो है राउट के बाद सिर्फ एक यानी कि वेरिएबल रिसीव हो रहा है, एक पैरामीटर रिसीव हो रहा है। इस तरह से मल्टीपल भी हो सकते हैं, ठीक है। अगेन एक दूसरा हम पैरामीटर भी यहाँ पे जो है वो रिसीव करा सकते हैं, देन अगेन तीसरा भी पैरामीटर पास करा सकते हैं। जैसे यूआरएल अक्सर आपने देखा होगा एक जो है वो बड़ी यूआरएल हो जाती है कैटेगरीज की सब कैटेगरीज, देन उसकी वैल्यू, तो इस तरह से भी ये चीज़ परफेक्टली काम कर सकती है एंड हो सकती है। सो ओके, ठीक है, तो इस तरह से हमारे पास python Django के अंदर जो है वो Dynamic URLs काम करती हैं, ठीक है। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।